खबर राजधानी रायपुर से है, जहां केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के वीडियो में छेड़छाड़ पर वायरल करने का आरोप लगाते हुए भाजपा प्रतिनिधि मंडल ने निर्वाचन आयोग में शिकायत की है। भाजपा सांसद सुनील सोनी ने कहा कि साउथ में अमित शाह ने कहा कि संविधान में धर्म के आधार पर आरक्षण देना उल्लेखित नहीं है, धर्म के आधार पर दिए आरक्षण को खत्म किया जाएगा। उनके इस वीडियो से छेड़छाड़ कर वायरल किया जा रहा है। इस मामले में स्वराज एक्सप्रेस संवाददाता दिलीप साहू ने बीजेपी सांसद सुनील सोनी से खास बातचीत की है।
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एसटी, एससी और ओबीसी की आरक्षण खत्म करने की बात कही जा रही है। यह एक फेक वीडियो बताया जा रहा है। इस मसले को लेकर बीजेपी ने निर्वाचन आयोग में शिकायत भी की है। इसको लेकर हमारे साथ सांसद सुनील सोनी जी है। ये क्या है पूरा मसला आखिर?
देखिए, अमित शाह जी का जो मुख्य भाषण है वो है कि बाबा साहब के द्वारा रचित संविधान और जिसके आधार पर आजादी के बाद में आज तक के जो व्यवस्था है वो हमेशा कायम रहेगी। एससी, एसटी, ओबीसी जो उनका हक है, अधिकार है, जो मिलता है उसको हम जो है आने वाले वर्षों तक के उसको जारी रखेंगे। लेकिन इसके अंदर में छेड़खानी करके कि इसके समाप्त करने का बात अमित शाह जी ने कहा है, और ये जो है बाबा साहब के संविधान के विपरीत जाकर जो है तुष्टीकरण के आधार पर मुस्लिम वर्ग को आरक्षण दिया, जिसको हम समाप्त करना चाहते हैं। तो उसको लेकर जो है जो छेड़खानी की है और उसके बाद में डर रहे हैं, भयभीत है, घबरा रहे हैं, तो उनके खिलाफ में हमने आज शिकायत की है।
अब अभी शिकायत किए हैं, क्या कह रहे हैं निर्वाचन आयोग?
निर्वाचन आयोग ने कहा है कि ऐसे लोगों को सजा मिलनी चाहिए, जेल जाना चाहिए, और हम यथास्थिति स्थान पर पहुंचा के इसका अनुरोध आगे भी करेंगे।
बिल्कुल, तो ये थे सुनील सोनी जी। इनका साफ तौर पर कहना है कि इस पूरे मसले को लेकर वे निर्वाचन आयोग में शिकायत की है और निर्वाचन आयोग ने उन्हें आश्वासन भी दिया है कि इस पूरे मामले पर यथाउचित कार्रवाई की जाएगी। कैमरा पर्सन गोपेंद्र के साथ स्वराज एक्सप्रेस के लिए रायपुर से दिलीप साहू।